दिल से थैंक यू आप सबका इस चैनल को वन मिलियन पहुंचाने के लिए। कैसे मैजिक कर दिया आप सबने मेरी लाइफ में, कैसे उस ऊपर वाले ने कर दिया। इट्स अमेजिंग. तेईस जनवरी को मेरे फादर की पुण्यतिथि थी और उस दिन ये परिवार एक मिलियन का हुआ, रात को करीब ग्यारह बजे, क्या सवा ग्यारह बजे। एग्जैक्टली दो साल पहले तेईस जनवरी 2022 को हम वन लाख हुए थे। एग्जैक्टली दो साल के बाद तेईस जनवरी 2024 को आप सब ने मुझे ये सौगात दी। थैंक यू दिल से। आप हो और आप ही की बदौलत ये सब कुछ हुआ। कहते हैं ना, कहीं ना कहीं आशीर्वाद जुड़ा होता है और मुझे उस ऊपर वाले का आशीर्वाद दिखता है, मुझे मेरे फादर का आशीर्वाद दिखता है, मुझे आप सबका बहुत सारा प्यार दिखता है।
I'm a mother, teacher, guide, and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik, and welcome to my channel, Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik.
चलिए जी, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। नाइन नंबर की बात करेंगे। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ नाइन है या आपकी डेट ऑफ बर्थ एटीन्थ है या आपकी डेट ऑफ बर्थ ट्वेंटी सेवन्थ है, इन तीनों सूरतों में, या फिर आपका डेस्टिनी नंबर नाइन है। अब नौ और आठ की अगर हम बात करें तो नौ नंबर आता है मार्स के लिए, मंगल, कर्म प्रधान, क्षत्रिय वाले कहते हैं ना वर्ण, क्षत्रिय वाले गुण, गो गेटर वाली एनर्जी कि मुझे करना है, बस करना है। दूसरा ह्यूमैनिटेरियन, आगे बढ़कर सबके लिए करना चाहते हैं, आगे बढ़कर दुनिया को चेंज करना चाहते हैं, आगे बढ़कर सबके लिए हेल्प करना चाहते हैं, इस तरह की एनर्जी है। जब कोई पूछता है ना जैसे टीचर क्लास में कि हाँ ये काम कौन करेगा, तो नाइन नंबर वाले सबसे पहले हाथ खड़ा करके कहते हैं यस मैम मुझे दे दीजिए, क्योंकि वो हर चीज़ में आगे बढ़कर मासेस को अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं या हेल्प करना चाहते हैं। दूसरी चीज़, आठ की अगर बात करें तो वो Saturn का नंबर है। ये साल 2024 दो बार दो आता है और एक बार ज़ीरो चार और लास्ट में आठ, तो मून एनर्जी आ गई, एंडिंग्स एंड बिगिनिंग्स आ गई, राहु की एनर्जी आ गई और लास्ट में यूनिवर्सल ईयर तो आठ है ही है, Saturn का नंबर है। अब यूँ तो कहते हैं नाइन नंबर जो है वो आठ का एनिमी है। आठ नंबर लेकिन ना नाइन के लिए बड़ा लकी है। नाइन आठ के लिए इतना नहीं है, लेकिन आठ नाइन के लिए लकी है। आ, कथा भी है ना कि एक बार जब शनि देव को प्रॉब्लम हुई थी और हनुमान जी ने उन्हें हेल्प करी, तो शनिदेव ने कहा था आपकी आप बोलो आप क्या चाहते हो, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। उन्होंने कहा था मेरे लिए कुछ मत करो, मेरे जितने भक्त हैं ना, या जो भी हनुमान जी की पूजा करते हैं या हनुमान जी को मन में धारण करते हैं, उनका कभी कुछ बुरा ऐसा होने मत देना। और उन्हें तथास्तु मिली थी। तो ऐसे में आपके पास तथास्तु तो है। आठ और नौ की अगर हम बात करें तो आठ नौ के लिए लकी है, फिनेंशियली तो बहुत लकी है। दूसरी चीज़, आठ नौ से ना बड़ा इंस्पायर होता है। किस लिए? सोचने समझने की शक्ति से, कॉन्टेम्पलेट कैसे करना है चीज़ों को, कैसे समझना है, कैसे और ज़्यादा हेल्प करनी है। नाइन एक गुड टीचर की तरह बतौर आठ के लिए सामने आता है। आठ की ग्रोथ में, आठ के डेवलपमेंट में, आठ को और अच्छे तरह से चीज़ों को समझने बूझने में एक टीचर का रोल प्ले करता है नौ नंबर आठ के लिए। जब जब Saturn का नेगेटिव इम्पैक्ट होगा तब तब क्या होगा? तब तब आप लॉज और रूल्स को ब्रेक करोगे। और मार्स क्या करता है? मार्स तो प्रोटेक्टर है ना लॉ का, गलत कैसे हो जाए। मैंने नाइन वाली वीडियो में जो नंबर्स की की थी, मैंने लास्ट में एक बात बोली थी ना, नाइन वालों के मन में क्या आता है, एक जादू की छड़ी आ जाए हाथ में, सारी दुनिया बदल दें, सारी चीज़ें अच्छी कर दें, ऐसी सोच रखते हैं नाइन वाले। ऐसी ही सोच आप सब लोग रखते हो। ओनली प्रॉब्लम इज़ कि वो जो कहते हैं ना, छोटे छोटे घाव, छोटे छोटे तीर जन्म भर में जो आपको बचपन से आगे बड़े होते तक मिले होते हैं, बस उन तीरों को ही नहीं निकाल पाते हो आप लोग। उसमें बड़ी डिफ़िकल्टी होती है। वो पेन, वो ग्रजेस, वो परेशानियाँ, वो साथ में लेकर चलते हो और उसकी बदौलत अक्सर आप विक्टिम मेंटालिटी में आ जाते हो। और ये चीज़ आपको दूर करती है अपने बेसिक एम से, अपनी चीज़ों से। दुनिया के लिए तो आप बहुत बड़ा उजाला होते हो, लेकिन अपने दिल में इतने सारे घाव छुपा के रखते हो, उनसे आपको इस साल बाहर निकलना है। तो चलिए जी देखते हैं इस साल आप सबके लिए क्या-क्या चीज़ें हैं जो बहुत अच्छी होंगी, वेदर आप नौ तो तारीख को पैदा हुए हो, अठारह को या फिर सत्ताईस को। नंबर वन, आप 2024 के लिए ना बड़ा अच्छा सा एक मास्टर प्लान बनाओगे प्रॉपर तरीके से कि मुझे किस एरिया में क्या चाहिए। किसी ना किसी वजह से वो आपसे बनेगा ही बनेगा, ताकि जो चीज़ें आप चाह रहे हो ना, प्लान कर रहे हो, वो सीमलेसली होती चली जाए। दूसरी चीज़, आपको जैसे जैसे साल आगे बढ़ता चला जाएगा, आपको अपने ऊपर एक बहुत फ़ख्र होगा, आपको बहुत ग्रैटिट्यूड भी होगा और बहुत हैप्पीनेस की फीलिंग होगी, कंटेंटमेंट की फीलिंग होगी किन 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 एरियाज़ में, फिनेंस के एरियाज़ में, करियर के एरिया में, जॉब के एरिया में, मनी के एरिया में, कि आप रिलेशनशिप्स के एरिया में, कि आप इन सबको बड़े बखूबी से निभा पाए, संभाल पाए और बहुत अच्छे से आपने more than what your abilities were, आपने उससे भी ज़्यादा चीज़ों को अचीव किया। तीसरी चीज़, अगर आपने कुछ नया काम स्टार्ट किया है, नई जॉब स्टार्ट की है, नया कोई एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्ट की है, कुछ नया काम बिजनेस स्टार्ट किया है, कुछ भी ऐसी चीज़ जो आप खुद के लिए भी कर रहे हैं, उसमें आप देखेंगे कि इस साल जैसे जैसे उसमें आप बढ़ोतरी पाते चले जाएंगे और ज़्यादा लोगों की हेल्प होती चली जाएगी और आप और ज़्यादा और ज़्यादा और ज़्यादा ऊंचाइयाँ छूते चले जाएंगे। इस साल आपकी रेवेन्यूज़ में इंक्रीज़ है, प्रॉफिट्स में इंक्रीज़ है, इनकम में इंक्रीज़ है और जो आपने इन्वेस्ट किया था ना, अपना समय, अपना पैसा, अपना चीज़ों को लेकर, रिश्तों को लेकर, पैसे को लेकर एफडीज़ की थी या आपने कहीं कहीं पे प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया था, उन सब चीज़ों से आपको लगेगा कि इस साल रिटर्न्स माशाल्लाह बहुत ही बढ़िया आ रहे हैं, बहुत कमाल के आ रहे हैं। इस साल आपकी झोली में बहुत से अवार्ड्स और रिवॉर्ड्स आएंगे और ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर आप बहुत सारे लोगों के लिए बहुत कुछ करेंगे और उसकी बदौलत आप सुर्खियों में आएंगे और हर कोई आपके बारे में बोलेगा बहुत बढ़िया काम किया, शाबाशियाँ बहुत सारी इस साल आने वाली हैं आपके पास। चलिए जी, तो अब हम आ जाते हैं डिफ़िकल्ट चीज़ों पे। कौन सी डिफ़िकल्ट चीज़ें हैं जो इस साल मुझे दिखाई दे रही हैं? उसमें सबसे पहले है आपकी health, chest, lungs, cough, cold, chest related issues जो भी हैं वो मैक्सिमम आपको तंग करेंगे। तो इसके लिए रेगुलरली गर्म पानी पीते रहिएगा, निवाया या गुनगुना पानी, गर्मी हो सर्दी हो, हल्का निवाया या गुनगुना पानी लीजिएगा। हल्दी का सेवन ज़्यादा करिएगा बिकॉज़ हल्दी आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। अगर आप दूध लेते हैं तो दिन में लीजिएगा, रात के लिए अवॉइड कर दीजिएगा। और दूध लेते हैं तो उसमें हल्दी और काली मिर्च को बॉईल करके उसको आप पियेंगे तो अच्छा रहेगा। समय समय पर काढ़ा लेते रहेंगे तो आपकी हेल्थ इश्यूज़ को बेनिफिट होगा, लेकिन हेल्थ इश्यूज़ इस साल आपको तंग करेंगी। दूसरी चीज़, वो जो आपकी विक्टिम मेंटालिटी है ना, वो पलट पलट कर आएगी। मतलब आपको लगेगा आपने एक, एक फुल मून में लेटिंग गो कर दी, उसके बाद तो बस मैं हल्का हो गया, बहुत खुश हो जाओगे। लेकिन फिर अचानक से वास्ता कुछ चीज़ों से ऐसा पड़ेगा, वो कहते हैं ना यूनिवर्स टेस्ट करती है, वास्ता पड़ेगा और फिर से लगने लगेगा अरे यार फिर से क्यों परेशानी आ गई। तो ऐसे में इस साल कुछ लेटिंग गो रिचुअल ज़्यादा करिएगा ताकि आप उस विक्टिम मेंटालिटी में या विक्टिम माइंडसेट में ना जाएं बार बार से। अब हम बात करते हैं आप तीनों की अलग-अलग से क्या परिस्थिति रहेगी। As number nine, purely number nine की एनर्जी से गवर्नड है, यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ एग्जैक्टली 9 ही है, नाइन्थ ऑफ एनी मंथ है। तो इस साल आप अपनी लाइफ में, करियर में राइज पाएंगे, फिनेंसेस में राइज पाएंगे, बहुत सारी चीज़ों में आपके अंदर एक जुनून अलग सा ही होगा, एक आपके अंदर जज्बा इस साल अलग सा ही होगा और आप हर चीज़ के बक, हर एरिया में अपने आप को अप, अगली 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 सीढ़ी पर पाएंगे।
और बहुत प्यार से पाएंगे और बहुत आराम से पाएंगे। एक ही टिप है आप सबके लिए, जितना आप इस साल दूसरों की भलाई में अपना टाइम इन्वेस्ट करेंगे, दूसरों के लिए सोचने में टाइम इन्वेस्ट करेंगे, दूसरों के लिए कर्म करने में इन्वेस्ट करेंगे, उससे दस गुना, दस तो नहीं नौ गुना तरक्की आपको मिलेगी। आपके लिए स्पेसिफिकली सोने से पहले सिर्फ हनुमान चालीसा का जाप कर लेना, सोच लेना या राम राम लिखकर सोना, दोनों में से किसी भी फॉर्म में आप हनुमान जी से कनेक्टेड रहेंगे, मंगलवार से कनेक्टेड रहेंगे, आपकी चीज़ें बहुत अच्छी चलेंगी। अब मैं आती हूँ उन लोगों के लिए जो हैं 18 नंबर वाले, यानी 18th को बॉर्न। 1 और 8 सन और Saturn, इन दो की एनर्जीज के साथ गवर्नड है। तो अगर आपने मेरी वीडियो देखी होगी डेट ऑफ बर्थ्स की अलग अलग, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया था कि आप डिफरेंट कैसे हैं। नाउ क्योंकि आपके पास सन भी है और Saturn भी है, और इस साल स्पेसिफिकली क्योंकि Saturn का नंबर है, तो आपके लिए बहुत बहुत ज़रूरी है कि आपके जो स्प्लिट थॉट्स आएंगे, जब भी आएंगे, वो सिर्फ आपकी रिलेशनशिप्स को लेकर आएंगे, इमोशंस को लेकर आएंगे। तो आप लोगों के लिए दो चीज़ें बहुत बहुत ज़रूरी हैं। आपको अपना same level of independence and same level of commitment and same level of work को रिमेनिंग, मतलब वहाँ तक रह रखना है। तो दो काम करने हैं। पहली चीज़, हर संडे को सूर्य नमस्कार करना है, सन को जल देना है, thank you gratitude करना है। दूसरी चीज़, आपको Saturn सैटरडे वाले दिन कुछ ना कुछ आपको एज दान ज़रूर निकालना है, और बहुत अच्छा होगा अगर आप किसी बड़े बुजुर्ग की सेवा कर सके। अब हम आ जाते हैं 27 वालों के लिए, तो 2 और 7, दो तो आपका चंद्रमा की एनर्जी है, सात आपकी केतु की एनर्जी है। दोनों की दोनों एनर्जीज आपको इमोशनल ज़्यादा बनाती हैं। आप रिश्तों को लेकर बहुत जल्दी से मतलब तिलमिला उठते हो, बहुत जल्दी से ब्रूजेस को ना कहते हैं अ-, अं-, अंदर घावों को लेकर चलते हो और बहुत ज़्यादा लेकर चलते हो। आपको इस साल में सब कुछ मिलेगा। मैंने कहा ना, जैसे बिगिनिंग के मैंने सारी गुड न्यूज़ बोली, वो सब हैं आप सबके लिए है। सिर्फ आपको एक चीज़ करनी है, दो और सात होने के नाते चंद्रमा के साथ आपको जुड़े रहना है। मून मेडिटेशन आपको पूरी साल भर करनी है। कब कब? हर न्यू मून फुल मून, हर न्यू मून फुल मून, चौदह दिन में आता है। कोशिश करिएगा हर न्यू मून पे आप एक इंटेंशन सेट करें, हर फुल मून पे लेटिंग गो करें वो चीज़ें जो आपके लिए काम की नहीं है। इसको छोड़िएगा मत, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसके साथ जुड़े रहें। अगर आप इसको छोड़ देंगे तो फिर वापस से आप उसी सोच में आ जाएंगे, फिर वापस से आप उसी इमोशनल एनर्जी में आ जाएंगे, फिर वापस से आपको लगेगा कि कोई तो पुश कर दे। तो अ, मैं नहीं चाहती कि कोई और आपको पुश करे, मैं चाहती हूँ आप खुद से अपने आप को पुश करें।
Connect with moon, it's going to be magically impacting your life, right? So तो पहली वाली टिप देखो, इस साल आपकी बढ़ोतरी तो है, और वो ना ग्राफ ऐसे ऐसे करके वाला नहीं है, ग्राफ आपका सीधे श्यों ऐसे वाला ग्राफ है और रेगुलर इंटरवल्स के बाद ग्राफ है। तो अगर ऐसा है तो एक चीज़ का हमें ध्यान रखिएगा, अगर आपकी खुद की कुछ कोई कंपनी है, आप एज एन एंटरप्रेन्योर हो, आप नौकरी में हो, आप बिजनेस करते हो, आप कोई नया ऑनलाइन कम्युनिकेशन से रिलेटेड कोई चीज़ स्टार्ट करना चाहते हो, कुछ भी ऐसी चीज़ जो आप नया बिगिन कर रहे हो या हाल ही में किया है या इवन पिछले साल उसकी शुरुआत हुई, तो हर एक चीज़ में पहला थंब रूल ये बना के चलना कि मुझे ये चाहिए से पहले मैं किसी का क्या कर सकता हूँ, मैं किसी के लिए कितना भला कर सकता हूँ। इस साल जितना आप ह्यूमैनिटी के लिए करेंगे उससे नौ गुना असर आपके पास आने वाला है। दूसरी चीज़, आपको ना अपने आप को बार बार सेंटर करना है, यानी आप बार बार पास्ट में चले जाते हो, बार बार पास्ट में चले जाते हो, रिश्तों को लेकर स्पेशली। तो वो जो पुराना पास्ट है ना, याद रखो पास्ट है, पास्ट है, तो हम क्यों बार बार चले जाते हैं। तो अगर आपको लगता है कि वापस नहीं आ पा रहा हूँ, अलाइन करो। कैसे अलाइन करोगे? मैंने बहुत तरीकों से बताती हूँ, मेरे कितने सारे शॉर्ट्स और वीडियोस आते हैं उनमें बताती हूँ अलाइन करने के तरीके। आपको हर रोज़ अपने साथ कुछ समय बिताना है, अपने साथ, जग के साथ नहीं, अपने साथ। आधा घंटा हर रोज़। मॉर्निंग रिचुअल्स अगर आप करते हो, नाइट रिचुअल्स करते हो, जर्नलिंग करते हो, मेडिटेशन करते हो, आप अपने लिए अच्छे विचार रखते हो, खुद से सेल्फ टॉक वो वाली करते हो जहाँ वाकई में आप आपको खुद को शाबाशी देते हो, विजुअलाइज करते हो। मैंने कितने वीडियोस डाले हैं जहां आपको बताया है कि किस तरह से हम सेल्फ लव से भरपूर हो सकते हैं। तीसरी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टिप है, हर न्यू मून पे आपको एक नई इंटेंट देनी है, यानी आपको अपने लिए एक कुछ अच्छा क्या करना है, क्या बिगिन करना है, क्या नई सोच होने वाली है, क्या ऐसी चीज़ है जो मैं अपने लिए और अपने परिवार के लिए और सबके लिए कर पाऊँ, तो उसको हमने इंटेंट देनी है, यानी वो बिगिन करना है। दूसरी चीज़, हर फुल मून पे हमने कुछ चीज़ों को लेट गो करना है और कोशिश करिएगा इस साल सारे न्यू मून और सारे फुल मून के रिचुअल्स आप करते चले जाए, क्योंकि वो मैजिकली आपकी लाइफ में इम्पैक्ट करेंगे। अब चलते चलते आपके लिए सिंपल सिंपल चीज़ें हैं, आपके लिए लकी नंबर्स हैं थ्री सिक्स एंड नाइन। हाँ, थ्री सिक्स नाइन से ध्यान आया, आप सब लोग इस साल जब भी न्यू मून पे आप कोई नया इंटेंट देते हैं और अगर आप कोई एक प्रैक्टिस स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस साल में three six nine method of manifestation आपके लिए बहुत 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 काम करेगी और आपको खुद को लगेगा कि अरे ये कैसे मतलब मैजिक हो गया। आप थ्री सिक्स नाइन मैनिफेस्टेशन को स्टार्ट ज़रूर करिएगा और इस साल at least two to three times तो इसको ज़रूर अपनी मैनिफेस्टेशंस को पूरा करने के लिए यूज़ करिएगा। दूसरी चीज़, आपके लिए लकी मंथ्स हैं मार्च, जून, सितंबर एंड नवंबर। आपके लिए लकी डेज हैं थर्सडेज एंड फ्राइडेज। आपके लिए लकी कलर्स हैं मेजेंटा, Violet, shades of yellow, light yellow, cream colour के से शेड्स, येलो के बिल्कुल मध्यम वाला येलो के शेड्स, वाइट के ऑफ वाइट कलर के शेड्स भी। अब हम आ जाते हैं इंपॉर्टेंट क्रिस्टल कौन से हैं आपके लिए, तो वो हैं carnelian, pink tourmaline, rhodochrosite, aquamarine और मास्टर मैनिफेस्टर इस साल आपका बहुत काम करेगा जो कि है क्लियर क्वार्ट्स, जो कि है clear quartz. So clear quartz को आप कैसे भी फॉर्म में ज़रूर लेके आइएगा इस साल अपने घर में, चाहे आप क्लियर क्वार्ट्स का ब्रेसलेट पहनते हैं, चाहे क्लियर क्वार्ट्स का टम्बल है, चाहे क्लियर क्वार्ट्स की पेंसिल्स हैं और चाहे क्लियर क्वार्ट्स की जापमाला है, but please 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 do use it for all your manifestations. इस साल बहुत कारगर रहेंगे। सो ये हो गया number 9 के लिए। तो अब इसके बाद हम आ गए नंबर 8 पे। 8 नंबर बचा है और लास्ट में आएगा 8 नंबर। अब आप ये मत सोचिएगा कि मैंने ज़बरदस्ती आपका लास्ट में किया है, ऐसा कुछ नहीं है। हर बार डिफरेंट डिफरेंट आए हैं। तीनों सीरीज़ में कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो आगे पीछे रहा ही है, और आगे या पीछे अभी साल ख़त्म थोड़ी हुआ है, अभी तो बिगिन हुआ है, जस्ट एक महीना गया है। Good for good time for all of you to introspect and think about it. मिलते हैं जल्दी से आपसे अगले हफ्ते। Thank you so much.